ये एक फैब्रिक लिया है मैंने अस्तर का। तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि अस्तर से आपको नाप लेना चाहिए। पहले इसकी cutting कर लीजिए, उसके बाद जो मेन फैब्रिक है उसकी cutting कीजिए। नहीं तो जैसे इसमें कुछ गड़बड़ भी हो जाएगा तो आप एक बार अस्तर वेस्ट हो जाए कोई बात नहीं, फैब्रिक कट हो गया तो मुश्किल हो जाएगी। और इस पर कट करने से सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि इस पर cutting अच्छी तरीके से आती है और फिर जब इस पर cutting कर लेते हैं तो हम इसको बिल्कुल क्लियर कट कर सकते हैं। तो ये सिल्क की साड़ी का फैब्रिक है ऊपर ब्लू वाला और नीचे पीच कलर की साड़ी है, जिससे मैं एक फुल ड्रेस दो मतलब मदर एंड डॉटर के लिए बना रही हूँ। तो मैच करते हुए मैंने फैब्रिक ले लिया है। ये ब्लू कलर का जो टॉप बनाऊँगी मैं उसके लिए फोर फोल्ड करते हैं तो मैंने फोर फोल्ड कर दिया है। जो लेंथ लेनी थी वो ले ली है, आप अपने हिसाब से लीजिएगा। ये चौड़ाई मैंने फुल ली है, जो फुल रहती है चौड़ाई, और मैंने नाप ले लिया है। नाप किस तरीके से लिया है, लेंथ जो थी टॉप की वो है थर्टीन इंच, चूँकि बच्ची के लिए टॉप बना रही हूँ। चौड़ाई है नाइन यानी कि छत्तीस इंच का मार्जिन they रही हूँ मैं, एक्स्ट्रा मार्जिन दूँगी जिससे कि मैं बाद में लूज़ कर सकूँ। नेक का जो शोल्डर होता है तो जैसे थर्टीन शोल्डर है तो थर्टीन का हाफ करते हैं तो सिक्स एंड हाफ लगाएंगे मार्जिन। तो सिक्स एंड हाफ पे ही मैंने ऊपर शोल्डर पे मार्जिन दिया है, सिक्स एंड हाफ रहेगा क्योंकि जितने शोल्डर होते हैं उसका आधा, क्योंकि फोर फोल्ड फैब्रिक है। ये देखें यहाँ पे मैंने सिक्स एंड हाफ पे, और फिर यहाँ चेस्ट की जो नेक के नीचे गहराई रहती है वहाँ पर भी सिक्स एंड हाफ और यहाँ पर भी सिक्स एंड हाफ। तो इस तरीके से एक बॉक्स हो जाता है। टू इंच एक्स्ट्रा हम मार्जिन देते हैं आर्मोल्ड पर। यहाँ पर भी सिक्स एंड हाफ की गहराई आर्मोल्ड की रहती है। जित यहाँ आधा इंच तीरा दिया है मैंने। और फिर ये देखिए यहाँ नेक का सिक्स इंच दिया है, बोट नेक बना रही हूँ, ये टू इंच की गहराई दी है और इसको मैंने नाप कर लिया है। सिक्स या फाइव दे सकते हैं। ये जितनी आर्मोल्ड की गहराई होती है उसका आधा इंच से आप देखिए और अंदर से आधा इंच गहराई देते हैं, वो फिटिंग के लिए रहती है, वो ज़रूरी होती है। अब मैंने ये जो नाप दे दिया है, अब मैं इसको cutting कर लेती हूँ। तो देखिए अब मैंने ये जो टॉप का नाप लिया है अस्तर पे, पहले मैं इसको कट करूँगी और फिर इसको कट करूँगी। तो पहले मैं इसका नाप का कट कर लेती हूँ, यहाँ से मैं कट करूँगी। और स्लीव्स के लिए चूँकि कपड़ा कम पड़ सकता है, क्योंकि मैं अपना भी बना रही हूँ सेम टू सेम मैचिंग का ड्रेस, और फिर नीचे थोड़ा सा लॉन्ग बनाना है तो मुझे फ्रिल डालनी है, मतलब प्लेट्स डालनी है ब्रॉकेट वाला। तो अभी मैं इतने की स्लीव्स लगाऊंगी, फिर देखती हूँ यदि मेरे पास फैब्रिक बचेगा तो मैं एक्स्ट्रा बनाऊंगी। तो first of all I will cut from here. तो देखिए मैंने ब्रॉकेट का जो फैब्रिक था वो भी कट कर लिया, ब्लाउज का पीस था टॉप का वो भी कट कर लिया। अब मैं इसको ओपन करके दिखा देती हूँ। इस तरीके से cutting आई है। नेक में आप छोटा बड़ा नेक कर सकते हैं, जैसे फ्रंट पे स्मॉल और डीप कर सकते हैं साइज में। जो बोट नेक बनाते हैं उसमें सेम साइज़ रहता है आगे और पीछे। तो ये देखिए अब मैं ब्रॉकेट वाले फैब्रिक को अस्तर के साथ स्टिच कर दूँगी। ये कई तरीके से स्टिचिंग होती है। मैं, मैंने अलग अलग वीडियो में अलग अलग तरीके से स्टिच किया है। तो ये देखिए मैं सबसे पहले स्टिच कर रही हूँ। दोनों फैब्रिक को अस्तर में स्टिच कर रही हूँ। तो आगे और पीछे का दोनों का स्टिच हो चुका है। मैं आपको इसको खोल के दिखा देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से और फिर इसको सिल के आप पलट के पलट पलट भी सकते हैं। और चाहें तो आप आ, सीधा सीधा भी स्टिच कर सकते हैं तो इंटरलॉक नहीं करना पड़ता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं स्टिच कर चुकी हूँ, ऊपर भी यहाँ शोल्डर भी स्टिच कर चुकी हूँ और इस तरीके से फिनिशिंग आ गई है। रेडीमेड स्टाइल करने के लिए आप स्टिच करके पलट के अगर स्टिच करते हैं तो भी आपका बहुत अच्छा रेडीमेड आता है इस तरीके से। देखिए मैं स्टिच कर लेती हूँ और फिर पलट देती हूँ तो चारों तरफ़ जो सिलाई है वो अंदर की तरफ़ चली जाती है और आप इस तरीके से स्टिच भी कर सकते हैं कि आप थोड़ा थोड़ा फैब्रिक दबा के स्टिच कर सकते हैं। नीचे ऊपर दोनों जो कमर पे है वो भी स्टिच करना है, यहाँ पे पाइपिंग लगानी है। तो ये सारे काम करने हैं। ये देखिए यहाँ पे जो मैंने पलट दिया था स्टिच करने के बाद उसके ऊपर भी सिलाई करते हैं जिससे कि फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो ऑलमोस्ट टॉप तैयार हो चुका है। ये देखिए स्लीव्स को इनसाइड से स्टिच किया था, ये भी यहाँ पे भी स्टिच इनसाइड से किया, तो अब कहीं भी कोई भी धागा नहीं निकलेगा और रेडीमेड स्टाइल में स्टिचिंग आ जाती है। ये देखिए स्लीव सब कुछ रेडी है। अब मैं इसमें दो इंच की पट्टी मैंने कट की जिसे आप पाइपिंग बोलते हैं। ये जो पाइपिंग स्टिच करने के बहुत सारे तरीके हैं, इस तरीके से स्टिच कीजिए और फोल्ड कर दीजिएगा। दूसरा आप स्टिच करके जैसे मैंने टॉप को स्टिच किया और पलट दिया, उस तरीके से भी आप स्टिच कर सकते थे कि आप नेक को पहले डिज़ाइन स्टिच करते और फिर पलट के उसके ऊपर भी सिलाई कर देते। तो ये देखो, तो अब मैं इस तरीके से पाइपिंग स्टिच कर रही हूँ। अच्छी तरीके से पाइपिंग स्टिच करने से फिनिशिंग बहुत अच्छी आ जाती है। जब तक मैं स्टिच कर रही हूँ तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा कि आपको मेरा स्टिचिंग का आइडिया कैसा लगा। साड़ी से इस बहुत सारे सूट मैंने स्टिच किए हैं, वो मैंने पिछली वीडियो में शेयर किए हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको शेयर कर दूँगी। तो पाइपिंग स्टिच हो चुकी है। अब मुझे इसमें कट लगाना है, क्योंकि कट लगाने से जब फिनिशिंग बहुत अच्छी आ जाती है, जब हम स्टिच करते हैं और फिर पलट देते हैं तो इसमें फिनिशिंग अच्छी आ जाती है और थ्रेड्स भी नहीं निकलते। और थोड़ा सा आप जब कट लगा के ही स्टिच करिएगा तो उससे आपको पता चल जाएगा कि फिनिशिंग कैसी आती है, रेडीमेड स्टाइल आती है और झोल भी नहीं होता। तो देखिए ये स्टिच हो चुका है मैंने फ्रंट पे और बैक में दोनों तरफ़ स्टिच किया है। आप चाहें तो एक तरफ़ तुरपाई करें, तुरपाई से और भी बेहतर और अच्छी स्टिच होती है और भी अच्छी फिनिशिंग आती है तुरपाई करने से नेक पर। तो आप तुरपाई कीजिएगा। तो मैं स्लीव्स भी रेडी कर चुकी हूँ, अभी आपको दिखाऊँगी। तो ये मेरी प्यारी सी गुड़िया है जिनके लिए मैंने लूज़ थर्टी सिक्स नंबर का ट्वेल्व ईयर्स बच्ची का टॉप स्टिच कर रही हूँ और कुर्ती प्लस नीचे का सरारा स्टिच करूँगी साड़ी से मैच करता हुआ, अपने अपने से मैच कर रही हूँ।
नहीं मुझे नहीं खेलना जल्दी। मैं पहले सिल तो लूँ तब पहनना। टाइम नहीं है कल प्रोग्राम है। दो बजे जल्दी। सोना।
ये मैं सिर्फ फोर्टीन इंच का रख रही हूँ क्योंकि मेरे पास फैब्रिक बहुत कम है। और फिर इसका जो मैं फैब्रिक बचा रही हूँ उसका मुझे अपने लिए स्लीव बनानी है, तो मैं इतने ही फैब्रिक का वो कट कर लेती हूँ। तो देखिए ये टॉप हो गया है और ये नीचे की फ्रिल मैंने कट कर ली है। अब मैं इसको इसको यहाँ यहाँ ऐसे स्टिच करूँगी, सिंपल से स्टिच कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं बाद में बॉर्डर लगाऊँगी, थोड़ा सा मैं बॉर्डर लगा दूँगी और ये हो जाएगा टॉप। तो यहाँ पर मुझे फिटिंग देनी है। अब फिटिंग कैसे देंगे देखते हैं। पहले तो ये देख लीजिए, ये स्टिचिंग बिल्कुल सब स्टिचिंग मैंने किया है, फिनिशिंग के साथ किया है जिससे कि इसमें से थ्रेड ना निकले। फिर अब ये सेंटर आप देख लीजिए, ये सेंटर इसका, ये देखिए मैंने ये थर्टी फोर का बना दिया बिल्कुल लूज़। फ्यूचर में मतलब एक दो साल बाद मुझे अगर ढीला करना है तो मैं कर सकती हूँ, या फिर मैं किसी हेल्दी बच्ची को भी ये गिफ्ट कर सकती हूँ या दे सकती हूँ। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर सेवनटीन है, लेकिन जिसके लिए मैंने बनाया है उनका है फोर्टीन, तो मुझे यहाँ सेंटर पे सेवन कर लेना है, उधर सेवन और फिर इधर सेवन, तो यानी कि मुझे फोर्टीन इंच यानी कि अट्ठाईस का लेना है। ट्वेंटी एट का हाफ होता है अट्ठाईस, ट्वेंटी एट का हाफ फोर्टीन होता है। तो फोर्टीन इंच पे मैंने यहाँ पे फोर्टीन इंच की फिटिंग देनी, तो मैं यहाँ फिटिंग करूँगी। जब मैं यहाँ फोर्टीन इंच की तो फिटिंग दे दूँगी। अब फोर्टीन सेवन का हाफ थ्री एंड हाफ होता है, सेवन का हाफ थ्री एंड हाफ, तो थ्री एंड हाफ पे मैंने यहाँ एक पॉइंट लगा लिया है और यहाँ पे भी मैं थ्री एंड हाफ पर ही पॉइंट लगा लिया है। अब ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ पे आप फाइव इंच देखिए कहाँ है, ये फाइव इंच था, ये देखिए मुझे अंदाज़ा है इसलिए मैंने लगा लिया था। और यहाँ पे फाइव इंच पे और यहाँ पर फाइव इंच पे, इस तरीके से यहाँ मुझे स्टिचिंग करनी है। ये स्टिचिंग मुझे इसलिए करनी है कि मैं फिटिंग दे रही हूँ। फिटिंग वहाँ पे देते हैं जहाँ पे आपको सेंटर पे देना है। इस इस या फिर आप फिंगर से हमेशा कर लिया करिए, फाइव फिंगर इधर रखी, फाइव फिंगर इधर, और यहाँ पर आप फिटिंग दे दीजिएगा। क्योंकि अगर यहाँ से देंगे, यहाँ से नाप लेंगे तो ये तो एक्स्ट्रा आपने मार्जिन दिया है, इसलिए यहाँ से फिटिंग नहीं हो सकती, इधर से भी नहीं हो सकती, आपको यहाँ से ही फिटिंग लेनी होगी।
अगर आपको पीछे भी फिटिंग देनी है तो यहाँ पे फिंगर रखिए और इस जगह पॉइंट लगा लीजिए, या फिर आप सेंटर पे स्केल से भी कर सकते हैं। अब मैं इनको स्टिच कर लेती हूँ, फिर इसके बाद ये स्टिच करूँगी। अब मैं आपको स्लीव्स भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए मैंने फैब्रिक कट करके रख लिया है स्लीव्स के लिए। स्लीव्स छोटी बना रही हूँ, थ्री एंड थ्री फोर्थ बोलते हैं जिसको, वो बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर दिया है। आप दो स्लीव्स कट कर रहे हैं तो स्लीव्स में फोर फैब्रिक है और फिर इसको वन फोल्ड किया मैंने और इस तरीके से जितना आर्मोल का मार्जिन दिया था आपने सिक्स एंड हाफ, तो six and half plus half inch extra ही कीजिएगा, बल्कि वन इंच एक्स्ट्रा। तो ये देखिए उतनी ही पूरी मैंने लेंथ रखी है जितनी आपकी आर्म होल्ड की थी और उससे ज़्यादा। तो यहाँ पे इस तरीके से थ्री इंच की गहराई देते हैं और नीचे और भी आप अपनी जितनी फिटिंग है वो दीजिएगा। तो नीचे यहाँ पे थ्री इंच रखते हैं, जितना आर्म होल्ड का नाम मार्जिन लेते हैं उतना ही यहाँ पे लेना चाहिए। और यहाँ मैंने फोर इंच का लिया है, आप एक्स्ट्रा ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो दोनों उसका जो मैचिंग का कपड़ा है वो दोनों मैं स्लीव्स कट कर लेती हूँ। तो सबसे पहले इसको कट कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ थ्री इंच की गहराई दी है मैंने, आप एक बार नाप करके भी देख सकते हैं इस तरीके से। और ब्रॉकेट वाला कपड़ा है तो वो भी मैं कट कर लेती हूँ, मैंने कट कर लिया है। और जो फिटिंग विटिंग है वो भी आप कर लीजिएगा। अब मैं दोनों को अलग-अलग अस्तर के साथ अलग-अलग ब्रॉकेट कपड़ा स्टिच कर लेती हूँ और फिर उसको दिखाऊंगी कि कैसे स्टिच करना है। तो स्लीव्स मैंने स्टिच कर लिया, पलट भी लिया। ये देखिए मैंने जैसी आपको फिटिंग बताई थी वैसे ही मैंने थोड़ा-थोड़ा इंच सिक्स सिक्स इंच का स्टिच कर लिया और ये स्लीव्स मेरी रेडी हो चुकी है। तो स्लीव्स को मैंने यहाँ स्टिच किया, स्टिच करने के बाद पलट दिया है, तो पलट देते हैं इसको, मैं पलट दे रही हूँ। और ये देखिए यहाँ पे भी स्टिच करेंगे जिससे कि फिनिशिंग अच्छे से हो जाएगी, थ्रेड निकलेंगे नहीं। अब इसको स्टिच कैसे करेंगे, देखिए शोल्डर पे आप मार्जिन लगा लीजिएगा, एक पॉइंट लगा लीजिएगा और इस तरीके से right side right side stitch करते हैं। यहाँ पे स्टिच करेंगे तो और देखिए बिल्कुल भी अच्छे से आ, कपड़ा सेट हो जाता है। और यहाँ पे जो शोल्डर पे वहाँ पॉइंट लगा लीजिए, एक यहाँ पर ऊपर दोनों स्लीव्स पे, और इन दोनों को इस तरीके से जॉइंट करके स्टिच करते हैं। तो मैं स्लीव्स भी स्टिच कर लेती हूँ विद फिनिशिंग के साथ। मैंने सेम इसी तरीके से अपना भी टॉप स्टिच किया है, बिल्कुल सेम टू सेम, और इसी तरीके से उसमें स्लीव्स वगैरह सब कुछ दिए हैं। बस मैं उसकी cutting आपको दिखा दूंगी और स्टिच कैसे किया है वो आप इसमें से देख लीजिए। अगर आपको छत्तीस नंबर से भी ज़्यादा मतलब फुल साइज का ब्लाउज स्टिच करना है टॉप, तो आप उसका मार्जिन देख लीजिएगा और स्टिचिंग सिर्फ इस, सेम इसी तरीके से कीजिएगा। तो देखिए मैंने स्लीव्स को भी पलट दिया है और स्टिच कर दिया है। और अब मैं इसमें यहाँ पे नाप दूंगी जो आपकी फिटिंग है, मैंने फोर इंच रखी थी तो मैं उसी तरीके से नाप दूंगी। और ये देखिए यहाँ पे स्लीव्स की जो आपकी फिटिंग है वो दीजिएगा। थर्टी सिक्स के हिसाब से टॉप आपको स्टिच करना है या बत्तीस के हिसाब से। तो देखिए आर्मोल जितना था वहाँ और मार्जिन लगा के ही कीजिएगा जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आती है। तो देखिए मैंने वन साइड स्टिच कर ली है पूरी स्लीव्स, फिनिशिंग इस तरीके की आई है। अब सेकंड साइड भी, दूसरी साइड भी मैंने स्लीव्स रेडी करके रख ली है। अब यहाँ पे जैसे मैंने सेम मार्जिन लगा के ही स्टिच करना होता है, right side right side check करके लगाइएगा, नहीं तो खोलनी पड़ेगी। और इसको भी इसी तरीके से स्टिच कर लेते हैं। तो ये मेरा बहुत ही इजी और बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल वाला आइडिया रहता है। अब फाइनली स्लीव्स सिलने के बाद हमें ये जो ब्रॉकेट वाला फैब्रिक मैंने रेडी किया था, आपको बताया जैसे मुझे चुन्नट डालने का, तो टॉप में हम इस तरीके से आपको जैसी ब्रॉकेट वाली प्लेट्स डालनी है उसी तरीके से आप स्टिच कर लीजिएगा। तो इसमें कम फैब्रिक होने की वजह से कम प्लेट्स डलेंगी। आप चाहें तो अम्ब्रेला कट या फिर ज़्यादा फैब्रिक हो तो आप ज़्यादा वाली प्लेट्स स्टिच कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट मेरा ये टॉप, मेरी बच्ची का ये टॉप रेडी हो गया। मैं इसको सीधा करके दिखा देती हूँ। आप चाहें तो साइड में स्लीव्स भी स्टिच कर सकते हैं। ये नीचे आप कोई लेस लगाइएगा, मैं लेस लगाऊंगी या नहीं लगाऊंगी वो देखूंगी, इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी। तो मैं ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी हूँ। मुझे सिंपल पसंद है इसलिए मैं सिंपल रखती हूँ, कोई लेस वगैरह नहीं लगाती ज़्यादा। लेकिन बाद में थोड़ा शाइनिंग के लिए लगा लूँगी फिर उसको हटा भी दूँगी। मैं ऊपर से स्टिच करूँगी लेस, आप चाहें तो सिलाई के साथ साथ स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए तो ऑलमोस्ट मेरा बेटी का टॉप रेडी हो गया है और ये मेरा मेरा रेडी किया है मैंने। इसकी लेंथ वगैरह मैं आपको सब दिखा दूँगी और इसमें इस तरीके से शाइनिंग वाला लेस स्टिच करूँगी और फिर बाद में मैं उसको हटा दूँगी। पार्टी में पहन के जाऊँगी फिर हटा दूँगी। मैंने डियर फ्रेंड्स, आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा? मैंने जो टॉप अपने लिए स्टिच किया उसमें चैन भी स्टिच की है, उसका आइडिया, दोनों बच दोनों का मैचिंग का प्लाजो और शरारा स्टिच किया है साड़ी से, उसका लिंक, और भी मैंने साड़ियों से बहुत सारे सूट बनाए हैं उसके लिंक, और ये लट बचे हुए कपड़े की लटकन मैंने स्टिच की है उसका भी लिंक, सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किए हैं। आप प्लीज़ वहाँ जाके देखिएगा कि मैंने कैसे कैसे बहुत सारी सुंदर सुंदर ड्रेसेस स्टिच की हैं। और ये देखिए इस तरीके का मैंने शरारा स्टिच किया है। यदि मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ढेर सारे आइडियाज़ आपके साथ शेयर करूंगी, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगा।